नमश्कार फ्रेंड्स सात्रिक रसोई में आपका हार्डिक स्वागत हैं आज हम अतनी रसोई में बनाएंगे कांजी गाजर की कांजी कांजी होली आ रही है और यह डाजर सिस्टम के लिए भी बहुत बढ़िया होती है इसलिए जबुर बनानी चाहिए और इसके बनाने के लिए सबसे बड़ी ज़रुत होती है दूप की उसके लिए मैं टिप दे रही हूं आपको क्योंकि मेरे यह दूप नहीं आती है तो मैं उसको बुलन कपड़े में लपेट कर रखती हों पर यह है कि आप सुब़े शाम उसको हिलाए जरू शेक जरू करें तो जसकी तस बनी रहेगी अब बनाना शुरूर करते हैं कांजी लाल गाजर और काली गाजर दोनों से बनती है हमने लाल गाजर लिए काली मिल नहीं रही करने के बाद इसको एक बार फिर से दूएंगे तो दूलिया है अब इसको दो-दो इंच के टुकडों में मैं काट रही हूं आप लोग चाहें जिसाकार में काट लें लंबाई में काटेंगे इसको और इसके बीच का सफेद हाट पार्ट है वो निकाल देंगे और यदि इसपे पानी में नानी है 25 निया इसमें बनांगी मैं इसको बाल लिया और उबलतेपानी में अभियHeย डाल देंगे और इसमें अभी हम फलदी पौडर भी मिला देंगे मंब बीच हैँ कि आरह ही मेंने देंगे जैसे ये वाल आएगःगा हम यज को बन कर देंगे हमें इसको ज्यादा कुप नहीं करना है क्योंकि पानी में भी रहेगी तो यह पक जाएगी जल्दी गलती अब ढखकर इसको छोड़ देंगे ठंडा होने के लिए इसके लिए यह नमक, काला नमक, लाल मिर्च पाउडर और काली वाली राई लिए पीली मत लिएगा काली से ही अच्छी बनती है उसको पीस लिया है और हिंग लिए इन सबकी कॉंटिटी आपको वीडियो के लास्ट में मिल जाएगी यह हमारी ठंडी हो चुकी है और हमें एकदम नहीं कला नहीं थी इसलिए हमने ग्यास बन कर दी सारे अपने स्पाइस मिला देंगे मसाले नमक वगरा आप अपने स्वात के अनुसार कम ज्यादा कर सकते हैं वैसे इद्धम परफेक्ट लिए गया है नापसे लिए गया है सही भी बनिए और हिंग भी ला देंगे राई पाउडर है अब इसके लिए हम यह स्टेरलाइजड शीशे का जारी लें ग्लास वाला ही उसमें अच्छी बनती है क्योंगी खटी रहती है अब इसमें हम ट्रांसवर कर देंगे इसको ढखकर हमें धूप में रखना होगा तो उसके लिए प्लास्टिक का ढखकन हो ठीक है नहीं तो कपड़े से ढखकर और बांद कर उसे धूप में तीन दिन रखेंगे और सुबे शाम एक टाइम तो जरूर हिलाना होगा चाहे शे देखें और गर्म जगे पर उसे रखेंगे तो एज इस वह जाएगी देखिए अब यह सब गाजा नीचे हैं जब यह पक जाएंगी तो उपर आ जाएंगी और समपर डिपेंट करता है यदि आपका वैदर ठीक नहीं है तो भी आप इस तरह से कपड़े में लपेट कर गर यह इसकी पहचान यही है यह सब उपर आ गई है इसका मतलब पक चुकी है और इसमें से अच्छी सी कुश्वू भी आने लगए यह डाइजेशन के लिए बहुती बढ़िया है फेस्टिविल बगरा है यह आपको कुछ ऐसी दिक्कत हो रही है तो यह पी लिए बहुती फा है और इसको इसी तरह से गाजा और पानी मिला कर सर्व करिए बहुती डिटॉक्स बॉटर जिसे कहते हैं यह बहुती बढ़िया है हाजमा दुरूस्त करने के लिए प्रेंट्स मेरा वीडियो आपको कैसा लगा यदी पसंद आया हो तो कमेंट बॉक्स में अपने व्यू ज सब्सक्राइब करें बेल आइकोन को प्रेस करें जल्द ही नए वीडियो के साथ फिर मिलते हैं टेक केर बाइबाइ थैंक्यू